Hello guys, welcome to another video. तो गाइस आज की जो ये वीडियो होने वाली है इसमें हम बात करने वाले हैं कि आप अपने bluetooth earphones की जो लैंग्वेज है वो किस तरह से चेंज कर सकते हो। गाइस कभी-कभी क्या होता है, जो आपके earphone होते हैं, जो लोकल earphone होते हैं वो ज़्यादातर चाइना के earphone होते हैं, तो उसकी जो लैंग्वेज है वो चाइनीज़ आ जाती है या फिर गलती से चाइनीज़ हो जाती है। तो अब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप चाइनीज़ लैंग्वेज से किस तरह से english लैंग्वेज में यहाँ पर चेंज कर सकते हो और किस तरह से आप जो है यहाँ पर अपने earphone की जो लैंग्वेज है उसको बदल सकते हो। तो आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हो हर bluetooth earphone में यहाँ पर आपको ज़्यादातर bluetooth earphone में तीन बटन्स देखने को मिल जाते हैं। सेंटर वाला जो बटन होता है वो कॉल रिसीव या कॉल को यहाँ पर कट करने के लिए होता है और जो दो बटन होते हैं वो वॉल्यूम कम या ज़्यादा करने के लिए होते हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि आपको किस तरह से जो है अपने earphone की जो लैंग्वेज है वो यहाँ पर चेंज करनी है। तो सबसे पहले हम इस earphone को ऑन कर लेते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है जो आपका earphone है वो ऑन होना चाहिए। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो जो सेंटर में यहाँ पर आपको जो बटन दिख रहा है उसको आपको दो बार प्रेस करना है। जल्दी जल्दी आपको प्रेस करना है कुछ इस तरह से, मतलब एक सेकंड के अंदर ही आपको दो बार प्रेस कर देना है। जैसे आप इस तरह से करोगे तो आपकी जो लैंग्वेज है वो चेंज हो जाएगी। तो इस तरह से आप गाइज यहाँ पर चाहो तो अपने जो earphones की लैंग्वेज है वो चेंज कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको एक बारी सुना देता हूँ, अगर आप इस बटन को प्रेस करोगे तो किस तरह का साउंड आपको सुनने को मिलेगा। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हो गाइज, इसको अब मैं जैसे ही दो बार प्रेस करूँगा तो इसकी जो लैंग्वेज है वो चाइनीज़ हो जाएगी। अभी जो इसकी लैंग्वेज है वो english है, तो यहाँ पर इसको हम दो बार ही प्रेस कर देते हैं।
中文语音提示。
तो इस तरह से गाइज अब आपको फिर से english में इसको करना है चेंज, तो आपको फिर से दो बार प्रेस कर देना है और ये फिर से english हो जाएगी।
English language selected.
तो इस तरह से गाइज आप जो है यहाँ पर अपने जो bluetooth earphone है उनकी जो लैंग्वेज है वो चेंज कर सकते हो। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।